जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, NEXT AIM पर आपका स्वागत है। देखिए यहाँ पर की अगर बात करें तो जो सहायक लेखाकार परीक्षा 2022 के अंतर्गत हुआ था तो 15 जून 2023 को आपके लिए इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग जिसका हेडक्वार्टर हरिद्वार के अंतर्गत पर है, पिन कोड है चौबीस चौरानवे जीरो चार, ठीक है। कभी इंपॉर्टेंट विजन से कभी बार कहीं पर पूछ सकता है, इसलिए मैं बता देता हूँ। तो इनके द्वारा देखिए अगर बात करें तो इसको बोला जाता है ASSISTANT_ACCOUNTANT एग्जामिनेशन बेस के अंतर्गत पर कुछ नोटिफिकेशन 15 जून 2023 को प्रोवाइड किया गया है और इसके अंतर्गत में मैं इसका थोड़ा सा जो कट ऑफ मार्क्स बेस है वो भी प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। थोड़ा सा देखूंगा कि अगर फाइनल जो आंसर की है वो भी आपको बता दूं कि उसका कौन-कौन सा था, ठीक है ना। ऑप्शन जो भी उसके अंतर्गत पे set A B C D के अंतर्गत पे चार सेट होती है, अलग-अलग सेट होगा। आप पॉज करके देख लीजिएगा, मैं समझा दूंगा लास्ट में। चलिए एक बार थोड़ा सा जो इनके द्वारा जो इन्फॉर्मेशन 15 जून को प्रोवाइड किया गया तो शॉर्ट रूप से मैं प्रोवाइड करता हूँ। क्या बताया गया है कि इनके द्वारा आयोग के द्वारा सूचित किया जाता है कि जो विज्ञापन संख्या था इसके अंतर्गत पे 28 अक्टूबर 2022 द्वारा सहायक लेखाकार परीक्षा 2022 के लिए विज्ञापन प्रकाशित किया गया था। तत्पश्चात शुद्धि पत्र दिनांक 2 दिसंबर 2022, दिनांक 30 दिसंबर 2022 एवं दिनांक 26 अप्रैल 2023 द्वारा जो है यहाँ पर विज्ञापित रिक्तियों में संशोधित किया गया है। उक्त विज्ञापन के क्रम में लिखित जो वस्तुनिष्ठ आपका ऑब्जेक्टिव टाइप परीक्षा दिनांक 7 मई 2023 को आयोजित की गई है। इस विज्ञापन के अनुसार जो इसके अंतर्गत पे अर्हता धारित अभ्यर्थियों के लिए सहायक लेखाकार पद हेतु कंप्यूटर पर हिंदी जो टाइपिंग है उसकी अर्हताकारी परीक्षा अभिलेखन सत्यापन किया जाना है। इस परिप्रेक्ष्य में लिखित परीक्षा जो आपका वस्तुनिष्ठ परीक्षा में न्यूनतम क्वालिफिकेशन जो भी अर्हता अंक धारित अभ्यर्थियों की प्रवीणता सूची के आधार पर सहायक लेखाकार पद हेतु कंप्यूटर पर हिंदी टाइपिंग की अर्हताकारी परीक्षा अभिलेखन सत्यापन तथा लेखा परीक्षण पद हेतु अनिवार्य अर्हता धारित करने का दावा करने वाले अभ्यर्थियों के लिए अभिलेख सत्यापन सूची आयोग की वेबसाइट P S C dot U K dot G O V dot in पर प्रकाशित की गई है। इस सूची के क्रम में कट ऑफ मार्क्स एवं इसके अंतर्गत पर जो इनका अंतरिम उत्तर कुंजी भी आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित की गई है। सहायक लेखाकार एवं सहायक लेखाकार लेखा परीक्षण के पदों की सूची के क्रम में अभ्यर्थियों से विज्ञापित विभागों एवं पदों हेतु ऑनलाइन वरीयता प्राप्त करते हुए कंप्यूटर पर हिंदी टाइपिंग परीक्षा का आयोजन माह अगस्त 2023 में किया जाना प्रस्तावित है। इसके अतिरिक्त अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में किए गए दावों का परीक्षण उनके मूल अभिलेखों, मूल इसके अंतर्गत की बात करें तो अभिलेखों से माह जून 2023 के अंतिम सप्ताह से किया जाना प्रस्तावित है। इस संबंध में यथाशीघ्र पृथक से विस्तृत दिशा निर्देश आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित किए जाएंगे। यह भी सूचित किया जाता है कि अभ्यर्थियों के प्राप्तांक अंतिम चयन परिणाम के पश्चात आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित किए जाएंगे। उक्त के क्रम में सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत प्राप्त से संबंधित जो इसके अंतर्गत अनुरोध पत्रों के क्रम में अंतिम चयन परिणाम से पूर्व कोई सूचना प्रदान आप लोग के लिए नहीं की जाएगी, ठीक है, ये प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। चलिए अब देखते हैं इसके अंतर्गत पे इनका जो आ, जो रिजल्ट बेस है, जो हिंदी टाइपिंग टेस्ट के लिए यहाँ पर क्वालिफाइंग है, तो उनके लिए जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए लिस्ट है, तो उनके लिए जान लेते हैं कौन कौन से इसके अंतर्गत पे इंक्लूड है, थोड़ा सा शॉर्टली रूप से। देखिए जैसे आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, यहाँ पर लिखा गया है कि आयोग के द्वारा सूचित किया जाता है, वही इन्फॉर्मेशन है जो मैंने पहले आपको प्रोवाइड किया गया है। देखिए जो ये अभिलेख सत्यापन के अंतर्गत पे इसमें सहायक लेखाकार के लिए जो यहाँ पर रोल नंबर है, यदि आपने इसका एग्जाम दिया हुआ था तो आप क्या कर सकते हैं, इसके अंतर्गत पे अपना देख सकते हैं, ठीक है। सहायक लेखाकार परीक्षा के लिए जो भी रोल नंबर है मैं थोड़ा सा पॉज करके धीरे धीरे बता देता हूँ, कोई रोल नंबर पढ़ के यहाँ पे बताने की आप लोग के लिए आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, ठीक है, नहीं तो खाली लेंदी हो जाएगा, फालतू चीज़ें बतानी हो जाएंगी। आप क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं रोल नंबर कौन कौन से इसके अंतर्गत पे इंक्लूड है, ठीक है, सारे के सारे रोल नंबर मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। देखिए उसके बाद में दूसरा जो है टोटल चौदह सौ आठों का सिलेक्शन हुआ है इसके अंतर्गत पे, और सहायक लेखाकार जो लेखा परीक्षण के अंतर्गत पर की बात करें तो रोल नंबर यहाँ पर इंक्लूड किया गया सारे के सारे जिनका सिलेक्शन हुआ है। पीडीएफ भी इस पर बताया गया है उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा, ठीक है। टोटल छः सौ सैंतीस है इसके अंतर्गत पर जो रोल नंबर यहाँ पर देख रहे हैं। तो नोट्स नोट जो यहाँ पे किया तो नोट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नोट की बात करें तो सबसे पहला नोट किया गया है कि सहायक लेखाकार एवं सहायक लेखाकार लेखा परीक्षण के पदों की उपरोक्त सूची के क्रम में अभ्यर्थियों से विज्ञापित विभागों एवं पदों हेतु तो ऑनलाइन वरीयता प्राप्त करते हुए कंप्यूटर पर हिंदी टाइपिंग परीक्षा का आयोजन माह अगस्त 2023 में किया जाना प्रस्तावित है। इसके अतिरिक्त अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में किए गए दावों का परीक्षण उनके मूल अभिलेखों से माह जून 2023 के अंतिम सप्ताह में किया जाना प्रस्तावित है। आपने जो भी कहा था कि मेरे पास में ये वरीयता, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपको टाइपिंग के लिए बिठाया जाएगा। अगर आप वरीयता पास करते हैं तो तब आपको आगे बिठाया जाएगा, इस चीज़ भी ध्यान में रखना है। इस संबंध में यथाशीघ्र पृथक से विस्तृत दिशा निर्देश आयोग की वेबसाइट पर प्रसारित किए जाएंगे। और कंप्यूटर दूसरे नंबर का जो है कंप्यूटर पर हिंदी टाइपिंग जो हर्तकारी परीक्षा अभिलेख सत्यापन सूची रीट याचिका जो भी एटसेट्रा था, तो इनके अंतर्गत में शायद क्या क्या पता नहीं क्या क्या है, ये पढ़ लेना आप। तो जैसे अरविंद कुमार बनाम उत्तराखंड राज्य और अन्य रीट याचिका संख्या जो था मुकेश कुमार दूसरा होगा बनाम उत्तराखंड राज्य व अन्य तथा रीट याचिका संख्या यशपाल सिंह तड़ागी व अन्य बनाम उत्तराखंड राज्य व अन्य में पारित होने वाले अंतिम निर्णय के अधीन जारी की गई है। यह थर्ड नंबर का है कि यह सूची इसके अंतर्गत पे किया या आपको क्या किया जाता है, सूचित किया जाता है कि अभ्यर्थियों के प्राप्तांक अंतिम चयन परिणाम के पश्चात आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित किया जाएगा। उससे पहले यदि आप सूचना के अधिकार संबंधी आवश्यकता संबंधी मांगते हैं तो आपको प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। फोर्थ नंबर की बात करें तो उक्त हर्तकार्य परीक्षा में सफल इसके अंतर्गत पे अभ्यर्थियों एवं अभिलेखकों के सत्यापन के अंतर्गत पर अगर बात करें तो अर्हत पाए गए अभ्यर्थियों द्वारा पदों हेतु प्रस्तुत की गई वरीयता पर विचार करते हुए प्रवीणता सूची के आधार पर अंतिम चयन आप लोग के लिए क्या किया जाएगा, यहाँ पर परिणाम घोषित किया जाएगा, ठीक है। ये चीज़ भी आपने यहाँ पर समझ लिया होगा क्या क्या चीज़ यहाँ पर कह रहा है। ये नोट्स इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान में रखना। आपका जो कंप्यूटर टेस्ट होगा तो अगस्त के अंतर्गत पर आपका कंप्यूटर टेस्ट होगा, माह अगस्त के अंतर्गत पर, जैसा यहाँ पर लिखा गया है। चलिए अब बात करते हैं इसके कट ऑफ संबंधी इंफॉर्मेशन क्या है, इसके अंतर्गत पर कट ऑफ क्या थी, एक बार आपके जानने के लिए भी थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है शॉर्टली रूप से। देखिए जो इसके अंतर्गत पे कट ऑफ मार्क्स है तो कट ऑफ मार्क्स भी शॉर्टली रूप से हम यहाँ पर देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 45% है यहाँ पर, और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए फीमेल कैटेगरी के लिए 45.2 और थर्ड नंबर पर अनरिजर्व के लिए ऑर्फेन के लिए 45.9 हो गया, और फोर्थ नंबर की बात करें तो अनुसूचित जाति के लिए 35% हो गया, और अनुसूचित जाति के लिए, ठीक है, शेड्यूल कास्ट की बात कर रहे हैं यहाँ पे 35.1 है मैं फीमेल के लिए, और सिक्स नंबर पे जो अनुसूचित जाति है शेड्यूल कास्ट और ऑर्फेन के लिए 40.1, और सेवन नंबर की बात करें तो अनुसूचित जाति हो गया शेड्यूल ट्राइब के लिए 35.1 कट ऑफ, और एट नंबर की बात करें तो अनुसूचित जनजाति के अंतर्गत पे शेड्यूल ट्राइब के लिए जो महिला है उनके लिए 35.3, ठीक है ना, और ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लास के लिए नाइन नंबर का 40.1%, और टेन नंबर की बात करें तो ओबीसी बेस के अंतर्गत पर जो है तो 40% एवरेज इतना कट ऑफ गया, 40 मार्क्स जितना भी मान लेंगे, 100 का अगर पेपर होगा तो एवरेज निकाल लेना 40.4, ठीक है ना। और इसी के अंतर्गत पे आ का मतलब हो सकता है यहाँ पर आंशिक रूप से कमजोर वर्ग इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए 40.1 और economical weaker section female category के लिए 40.65, ठीक है। उत्तराखंड डीएफएफ के लिए 29.7 है यहाँ पर, और उत्तराखंड पूर्व सैनिकों के लिए 7.8 यहाँ इसी के अंतर्गत पे। 15 नंबर की बात करें तो उत्तराखंड दिव्यांग वर्ग के अंतर्गत पे ओ एल ओ ए और डबल एच और पी डी बेस के अंतर्गत पे। ओ एल बेस की बात करें तो 18.4 गया है इसके अंतर्गत पे, और ओ ए बेस के अंतर्गत पे 9.34 और डबल एच और ब्लैक पी डी बेस के अंतर्गत पे 4.79 इसके अंतर्गत पे इसकी कट ऑफ गई हुई की, ठीक है ना। आप समझ गए होंगे कट ऑफ मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। एक बार आंसर की भी शॉर्टली रूप से मैं बता देता हूँ क्या है इसका आंसर की जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है थोड़ा सा। देखिए ASSISTANT_ACCOUNTANT एग्जामिनेशन बेस के अंतर्गत पर जो एग्जाम हुआ था तो उसका जो बुकलेट सीरीज ए नंबर का है तो इसके अंतर्गत पे आप देखिएगा, इसको पॉज कर लीजिएगा, 100 क्वेश्चन है, ठीक है। मैं पूरा स्क्रीन पर आपको दिखा दिया, यहाँ पर स्क्रीन पर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, 100 क्वेश्चन जो टोटल है। और उसके बाद की बात करें तो इसी के अंतर्गत पे जो सेट नंबर भी है, सेट नंबर बी का भी ये है आंसर की, और थोड़ा सा रोक दिया मैंने, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसको। और उसके बाद में थर्ड नंबर की बात करें तो जो इसके अंतर्गत बुकलेट सीरीज सी नंबर का है तो सी नंबर के जो 100 क्वेश्चनों का आंसर की है तो ये हो गया, ठीक है ना, जिसका सी सेट था, और मतलब सी सीरीज जिसका था, बुकलेट सीरीज जिसका सी था, कन्फ्यूजन मत होना आप। जिसका बुकलेट सीरीज डी था तो उसका ये देखिए, उसके अंतर्गत पे ये हो गया 100 क्वेश्चनों का आंसर की, ये इसके अंतर्गत पे यहाँ पर है। पूरा समझ गए होंगे। शॉर्टली रूप से जो ASSISTANT_ACCOUNTANT एग्जामिनेशन बेस 2022 का एग्जामिनेशन संबंधी आपका टाइपिंग टेस्ट क्या है, कट ऑफ मार्क्स कितनी गई और किस किस का सिलेक्शन हुआ, रोल नंबर वाइज लास्ट में मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर आंसर की प्रोवाइड कर दिया गया है, ठीक है। समझ गए होंगे शॉर्टली रूप से पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ASSISTANT_ACCOUNTANT एग्जामिनेशन बेस के अंतर्गत पंद्रह जून दो हज़ार तेईस को उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा जो इन्फॉर्मेशन आप लोग के लिए प्रोवाइड किया गया है, वही शॉर्टली रूप से इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा आप लोग के लिए प्रोवाइड करने की कोशिश की गई। उम्मीद करूंगा दोस्तों इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। यदि आज का इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगता है लाइक कीजिए, कमेंट कीजिएगा और हमारे इस चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब कीजिए। वापस हम नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत आपसे मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।